हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आशा उम्मीद करता हूँ कि आप सभी की सीटी की तैयारी एकदम अच्छी चल रही है। आप सभी को पता है एग्जाम आपका नज़दीक आ गया है, बाईस, तेईस और चौबीस अक्टूबर को आपका सीटी जो आपका टेन प्लस टू है यानी ट्वेल्थ लेवल उसका एग्जाम है। और सभी प्यारे विद्यार्थियों को मेरी तरफ से एग्जाम की अग्रिम शुभकामनाएं। देखो विद्यार्थियों, आपको थंबनेल देखकर पता चल गया कि आज की जो हमारी क्लास है वो सीटी को लेकर रहेगी। देखो विद्यार्थियों, मैं आपको थोड़ा सा पहले बताता हूँ, ये क्लास आपकी लगभग चालीस मिनट की क्लास होगी। ये आज आपकी लास्ट एंड फाइनल क्लास है, ये आपकी लगभग चालीस मिनट की क्लास होगी। बस छोटा सा निवेदन करूंगा कि प्लीज़ आप सभी इस क्लास को चालीस मिनट कंप्लीट देख लेना। फाइनल क्लास आपकी रहने वाली है। एक एक सब्जेक्ट के जैसे rajasthan GK, India GK, current affair, science, math, Hindi, English, reasoning, सबके क्वेश्चन कराऊंगा, एकदम अच्छे से देख लेना। और जो न्यू स्टूडेंट है उन सभी से निवेदन है कि प्लीज़ आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि अपनी न्यू लाइव क्लास आएगी तो उसका नोटिफिकेशन ये आपको मिल जाएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा कुछ देरी नहीं करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, सबसे पहला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र को भेरी भी कहा जाता है। अब बता दो भाई, पहला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन डालें, बस आप धैर्य बनाए रखो, अंत में आप कमेंट करके बोलोगे क्लास में सर जी मजा आ गया। तो प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र को भेरी कहा जाता है। तो विद्यार्थियों भेरी है ना, ये आपके भंगल को कहा जाता है। किस वाद्य यंत्र को कहा जाता है? भंगल वाद्य यंत्र को कहा जाता है। यानी आपका विकल्प नंबर यहाँ से दो राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन प्यारे विद्यार्थियों, अगला प्रश्न आपका साइंस का है कि सिनकोना से प्राप्त मलेरिया की दवा का नाम बताइए। ये प्रश्न आपके साइंस से पूछा गया है, सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपके आएंगे। तो सिनकोना से जो प्राप्त मलेरिया की दवा होती है उसका नाम बताना है। जैसे आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर चार है, ये राइट हो जाएगा, कुनेन। आपको पता है जो कुनेन है ना, ये जो है ये दवा सिनकोना से प्राप्त होती है, और कुनेन है ये किसकी दवा है, ये आपके मलेरिया की दवा है। ठीक है, अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि कुनेना, कुनेन है ये किसकी दवा है, तो आप क्या बताओगे, मलेरिया की, मलेरिया की दवा है। और अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि कुनेन किससे प्राप्त होती है, तो आप बता देना सिनकोना से। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि आपको यहाँ पे एक इंग्लिश नाम दे रखा है, इसका हिंदी रूपांतरण बताना है, और एक ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में कंफर्म आएगा। तो रजिस्ट्रेशन शब्द दे रखा है, तो विद्यार्थियों रजिस्ट्रेशन है ना, इसका हिंदी अर्थ क्या होता है, हिंदी मतलब क्या होता है, पंजीकरण होता है। रजिस्ट्रेशन बोलते हैं ना अपन कि रजिस्ट्रेशन करवा दिया क्या, रजिस्ट्रेशन कर लिया क्या, तो उसको हिंदी में क्या बोला जाता है, पंजीकरण बोला जाता है। चलो विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न प्यारे विद्यार्थियों, प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है कि मालपुरा करौली मैदान किसका भाग है। ये देख लो आपके rajasthan GK से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे लूणी बेसिन का है, चंबल बेसिन का है, माही बेसिन का है, या फिर बनास बेसिन का है। एक एक क्वेश्चन को एकदम अच्छे से समझाऊंगा। तो ये आपका बनास बेसिन का भाग है, ध्यान रख लेना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस पर स्टार लगा लेना। मालपुरा करौली मैदान किसका भाग है, तो ये आपके बनास बेसिन का। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, अगला प्रश्न है कि किस वर्ष भारत ने चंद्रयान फर्स्ट छोड़ा था। ये डेट भी ध्यान रख लेना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट वापस क्वेश्चन बना है कि भारत ने चंद्रयान फर्स्ट है ये किस वर्ष छोड़ा था, दो हज़ार सात, दो हज़ार आठ, दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस। तो इसमें आपका विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। सन दो हज़ार आठ के अंदर भारत ने क्या किया था, चंद्रयान फर्स्ट है यानी चंद्रयान प्रथम है ये छोड़ा था। तो ये आपका इंडिया जीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है।
अगला प्रश्न, उसके बाद प्यारे विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, दी गई श्रृंखला का अगला पद क्या होगा। क्या पूछा जा रहा है कि दी गई श्रृंखला का अगला पद क्या होगा। अगला यहाँ पे क्या कर रहा है देख लो आप एक बार। हाँ, तो आपका ये रीजनिंग का क्वेश्चन पूछा गया और मैंने बोला था ना सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन डाले हैं। तो यहाँ पे अगला क्या कर रहा है, जैसे सी को है ना ई लिख रहा है, सी से क्या लिख रहा है, ई लिख रहा है। तो आपको पता है यहाँ पे अगला दो प्लस कर रहा है, जैसे सी से ई लिखा तो फिर अगला ई से क्या लिख रहा है, एच लिख रहा है, यानी तीन प्लस कर रहा है। कितना प्लस कर रहा है, तीन प्लस कर रहा है। फिर देखो अगला क्या कर रहा है, जैसे एच से एल लिख रहा है, एच से क्या लिख रहा है, एल लिख रहा है, यानी चार प्लस कर रहा है। फिर एल से क्या कर रहा है अगला, एल से है ना क्यों लिख रहा है, एल से क्या लिख रहा है, क्यों लिख रहा है, यानी पाँच प्लस कर रहा है। फिर क्यों को हमने क्यों है ना क्यों लिख दिया ना, अब हमें जैसे दो प्लस किया, तीन प्लस किया, चार प्लस किया, पाँच प्लस किया, अब हमें क्या कर देना है, जैसे अगला बढ़ा रहा है तो हमें क्या कर देना है, छः प्लस कर देना है। क्यों में अगर हम छः प्लस करेंगे तो हमारा कौन सा विकल्प आएगा, अगर हम क्यों में है ना आपको पता है छः प्लस करेंगे तुम्हारा कौन सा आएगा, हमारा डब्लू आ जाएगा। कौन सा आ जाएगा, डब्लू आ जाएगा। जैसे आपको पता है क्यों के बाद में क्या आता है रे, क्यों के बाद सर जी आर आता है, फिर आपका एस आता है, फिर आपका टी आता है, फिर आपका यू आता है, फिर आपका वी आता है, फिर आपका डब्लू आता है। तो छः प्लस करेंगे तो हमारा डब्लू आ जाएगा। इस हिसाब से आपका श्रृंखला का क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगला प्रश्न, उसके बाद बच्चों आपका अगला प्रश्न है कि शिलादेवी का मंदिर किस किले में अवस्थित है। शिलादेवी का मंदिर ये किस किले में है, तो आमेर, अचलगढ़, मेहरानगढ़, कुंभलगढ़। तो ये बच्चों आपका आमेर के अंदर हो जाएगा, आमेर के अंदर, ठीक है। और आमेर आपका कहाँ पर है, जयपुर के अंदर है। और अचलगढ़ सर जी आपका कहाँ पर है, ये आपका सिरोही डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। और मेहरानगढ़ आप सभी को पता है कहाँ पर है, जोधपुर के अंदर है। और आप सभी को पता है कुंभलगढ़ कहाँ पर है, राजसमंद के अंदर है, ठीक है। ये साथ में आपको पता होना चाहिए, क्या पता एग्जाम में पूछ ले कि मेहरानगढ़ का जो किला है वो कहाँ पर है, तो आप क्या बताओगे, जोधपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन प्यारे विद्यार्थी प्यारे विद्यार्थियों, अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि उत्तम श्रेणी का कोयला निम्नलिखित में से कौन सा है, जैसे एंथ्रेसाइट, बिटुमिन्स या फिर लिग्नाइट या फिर पीट, यानी इनमें से उत्तम श्रेणी का कोयला आपसे पूछा गया है। तो उत्तम श्रेणी का कोयला आपका हो जाएगा एंथ्रेसाइट। कौन सा हो जाएगा, एंथ्रासाइट हो जाएगा। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ से एक राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न है कि तवांग क्षेत्र स्थित है। ये प्रश्न आपकी इंडिया जीके से इंपॉर्टेंट है। ये इंडिया जीके के जैसे अपनी जियोग्राफी से प्रश्न पूछा है कि तवांग क्षेत्र ये कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, असम, सिक्किम। चार विकल्प आपको दे रखे। एक देखो आपका विद्यार्थी नाथुला दर्रा आता है। कौन सा दर्रा आता है, नाथुला। अगर आपको एग्जाम में पूछ लिया जाए कि नाथुला दर्रा भारत के किस राज्य में है, तो आप क्या बताओगे, सिक्किम के अंदर है। और अगर आपको पूछ लिया जाए कि मानस या फिर काजीरंगा, मानस या फिर काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, तो क्या बताओगे आप, असम के अंदर है। और अगर आपको पूछा जाए कि तवांग क्षेत्र कहाँ पर है, तो आप विकल्प नंबर एक राइट कर देना, यानी अरुणाचल प्रदेश में। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि जो तवांग क्षेत्र है ये कहाँ पर है, तो आप बता देना अरुणाचल प्रदेश। अगला प्रश्न प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रत्ययुक्त है। देख लो सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन डाले हैं, बोला था ना आपके किसके क्वेश्चन है? हिंदी के भी क्वेश्चन है, सब सब्जेक्ट के क्वेश्चन है। तो प्रत्ययुक्त शब्द बताना है, प्रत्यय रहित नहीं, प्रत्ययुक्त। युक्त का मतलब क्या होता है कि इनमें से कौन से शब्द में आपका प्रत्यय है, ये बात पूछी गई है। देखो सजावट है ना, सजावट, इसमें आपका क्या हो जाएगा? प्रत्यय हो जाएगा। ये प्रत्यय युक्त शब्द है। कैसे है सर जी? इसमें सज तो आपका क्या है, ये आपका मूल शब्द है, इसमें आवट प्रत्यय लगा है, तो ये क्या हो जाएगा? प्रत्ययुक्त शब्द हो जाएगा। एक बात ध्यान रखना, अन्वेषण है ना, अन्वेषण ये आपका स्वर संधि का उदाहरण है। ये अन्वेषण है ना, स्वर संधि का उदाहरण है। ये बात ध्यान रखना, एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन बन सकता है। अगला प्रश्न, उसके बाद विद्यार्थियों अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सा राजस्थान का पहला कोयला आधारित विद्युत उत्पादन संयंत्र है? ये अच्छा और शानदार क्वेश्चन है भाई। निम्न में से या फिर निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान का पहला कोयला आधारित विद्युत संयंत्र उत्पादन संयंत्र है? जैसे कोटा सुपर तापीय ऊर्जा है, छाबड़ा तापीय ऊर्जा संयंत्र है, कालीबंगा सॉरी कालीसिंध तापीय ऊर्जा संयंत्र है, सूरतगढ़ तापीय ऊर्जा संयंत्र है। तो इसमें आपका विकल्प नंबर एक राइट हो जाएगा। यानी निम्न में से राजस्थान का पहला कोयला है ना, कोयला आधारित विद्युत उत्पादन संयंत्र, वो आपका हो जाएगा कोटा सुपर तापीय ऊर्जा संयंत्र। और आपका जो कालीसिंध तापीय ऊर्जा संयंत्र है ना, ये आपका झालावाड़ जिले के अंदर है। एग्जाम में ये क्वेश्चन बन सकता है कि कालीसिंध तापीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर है? झालावाड़ के अंदर। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा रक्त समूह सर्वभौम सर्वभौमिक ग्राही है? ये देख लो आपका प्रश्न बना है किससे, ये साइंस से बना है। अरे सार्वभौमिक ग्राही बना है। सार्वभौमिक ग्राही किसको बोलते हैं? ग्राही उसको बोलते हैं जो सबसे क्या ले सकता है, रक्त यानी खून ले सकता है। और सर्वदाता किसको बोलते हैं? जो सबको रक्त यानी खून दे सकता है। तो सर्वग्राही आपका हो जाएगा ए बी। कौन सा हो जाएगा? ए बी पॉजिटिव हो जाएगा। और सर्वग्राही होता है ना, वो तो होता है ए बी, और जो सर्वदाता होता है ना वो आपका ओ होता है, यानी वो सबको खून दे सकता है। और, और ए और बी वाले है ना वो सबसे ले सकते हैं। तो इन दोनों में अंतर एकदम अच्छे से देख लेना। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है rajasthan gk से। राजस्थान का प्रसिद्ध पुष्कर मेला हिंदू पंचांग के किस महीने में लगता है? सावन, काती, फागण, चैत, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। तो पुष्कर मेला पूछा आपसे कब लगता है? तो पुष्कर मेला पूछा है तो ये आपका हो जाएगा कहाँ, कौन से महीने में? ये आपके कार्तिक महीने में हो जाएगा, यानी कार्तिक महीने में आपका क्या होता है, पुष्कर मेले का आयोजन होता है। सर जी पुष्कर मेला राजस्थान के कौन से जिले में लगता है? तो बच्चों ये अजमेर के अंदर लगता है। कौन से जिले में लगता है? अजमेर के अंदर। चलो अगला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, यश, यशोविलासा शब्द में कौन सी संधि है? ये भी एक अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यशोविलासा जो आपका शब्द है ना, इसमें कौन सी संधि है? गुण संधि है, वृद्धि संधि है, दीर्घ संधि है, विसर्ग संधि है। तो इसमें आपका विकल्प नंबर है ना चार राइट हो जाएगा, यानी यशोविलासा संबंध में आपकी सर जी कौन सी संधि हो जाएगी? इसमें आपकी यहाँ पे विसर्ग संधि हो जाएगी। चलो अगला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, अरावली की दूसरी सबसे ऊंची चोटी पूछी गई है। एक बात ध्यान रखना, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बन सकता है, क्योंकि सीटी जो ग्रेजुएशन लेवल की एग्जाम थी ना कॉलेज वाली, उसमें प्रश्न बना था फर्स्ट शिफ्ट में कि अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ये प्रश्न बना था। तो वो तो एकदम आपको पता है ग्रेजुएशन लेवल की एग्जाम थी, थोड़ी हाई लेवल की, फिर भी मैं उसमें इजी क्वेश्चन पूछ लिया। और ये आपकी ट्वेल्थ लेवल की एग्जाम है तो इसमें पर कन्फर्म प्रश्न पूछा जा सकता है कि दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। तो बच्चों आप सभी को पता है सबसे ऊंची चोटी तो आपकी गुरु शिखर है, इसकी ऊंचाई 1722 फीट है। कितनी है सर जी? 1722 मीटर है, सॉरी कितनी है? 1722 मीटर। और दूसरी सबसे ऊंची चोटी पूछी आपसे तो वो आपकी हो जाएगी शेरगढ़, और इसकी आपकी है पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। इसकी कितनी है सर जी आपकी? इसकी पंद्रह सौ सत्तानवे है। और ये दोनों ही चोटियाँ ये आपकी कहाँ पर है? ये दोनों ही चोटियाँ आपकी सिरोही के अंदर है। कहाँ पर है? सिरोही के अंदर है। एक आपकी ये जो है ना अचलगढ़, ये भी कहाँ पर है? ये भी आपकी सिरोही के अंदर है। तो सर जी तारागढ़ कहाँ पर है? तारागढ़ की चोटी आपकी अजमेर के अंदर हो जाएगी। तारागढ़ की बच्चों आपकी कहाँ पर है? अजमेर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। चलो एकदम विस्तार से बताऊंगा मैं आपको, बस 40 मिनट आप क्लास को कहीं पे भी स्किप मत करना एक सिंगल क्वेश्चन को। चलो अगला क्वेश्चन। उसके बाद प्यारे बच्चों अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? अकर्मक क्रिया का प्रयोग निम्नलिखित में से किस वाक्य में किया गया है? जैसे कपिल आम खाता है, चेतन पानी पी रहा है, सरोज नाटक देख रही है, वह रात भर नहीं सोया। अरे किसका पूछा है? अरे इसमें आपको अकर्मक क्रिया का उदाहरण पूछा है, और अकर्मक क्रिया का उदाहरण सर जी आपका हो जाएगा वह रात भर नहीं सोया। वह रात भर नहीं सोया, ये क्या हो जाएगा? एक अकर्मक क्रिया हो जाएगा, यानी अकर्मक क्रिया का क्या हो जाएगा? एग्जाम्पल यानी उदाहरण हो जाएगा। तो विकल्प नंबर चार बताने वाले मेरे सारे के सारे विद्यार्थी, मेरे सारे के सारे बच्चे राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन फिर बच्चों अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? अगला प्रश्न है कि राजस्थान में लोकायुक्त का पद कब सृजित किया गया था? ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वैसे क्लास के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन ये आरएसएसबी ने ऑलरेडी पूछ रखा है, एग्जाम में वापस रिपीट हो सकता है। राजस्थान में लोकायुक्त का जो पद है ये कब सृजित किया गया था? उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ तिहत्तर में। तो राजस्थान में जो लोकायुक्त का पद है ना, ये आपका उन्नीस सौ तिहत्तर में सृजित किया गया था। अरे राजस्थान में लोकायुक्त का पद कब सृजित किया गया? उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा रक्त समूह सर्वदाता होता है? बोला था ना सर्वग्राही का पूछे तो आप क्या बताना, अभी जस्ट बताया था, कंफ्यूज मत होना। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि सर्वग्राही यानी सबसे कौन ले, सबसे खून कौन ले सकता है, तो आपका ए बी होता है। अब पूछा सर्वदाता यानी सबको खून कौन दे सकता है, ये पूछा है, तो सबको आपका ओ यानी सर्वदाता कौन सा हो जाएगा? ओ हो जाएगा, क्योंकि ओ जो आपके रक्त समूह है ना वो सबको खून दे सकते हैं। चलो अगला क्वेश्चन। उसके बाद प्यारे बच्चों अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुआ था? ये अच्छा लेवल का क्वेश्चन बना अभी। क्वेश्चन क्या है? राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुआ था?
प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो ये आपका द्वितीय के अंदर हुआ था। आप सभी को पता है राजस्थान में पंचायत राज व्यवस्था की शुरुआत उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी और नागौर जिले से हुई थी। किसकी, कौन से जिले से हुई थी? नागौर जिले से हुई थी। और किसके द्वारा की गई या फिर किसकी अध्यक्षता में? तो ये आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई। किसके द्वारा? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई। कब की गई? उन्नीस सौ उनसठ में। कहाँ से की गई? नागौर से। और सर्वप्रथम है ना, राजस्थान नहीं बल्कि पूरे भारत के अंदर सबसे पहले पंचायत राज व्यवस्था की शुरुआत है ना, वो राजस्थान के नागौर से हुई थी। और थोड़ी सी सन आप याद रख लेना, उन्नीस सौ उनसठ थी। और पंचवर्षीय योजना आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगी, क्योंकि उन्नीस सौ उनसठ के टाइम कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? तो आप बोलोगे सर जी इसमें तो आपकी द्वितीय थी, तो विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन। उसके बाद ये परते वाला तो करवा दिया, सजावट है इसमें। ये देखो, ये प्रश्न है कि वहद राजस्थान का राज प्रमुख किसे बनाया गया? ये प्रश्न अच्छा इंपॉर्टेंट है। वहद राजस्थान है ना आपका, इसका राज प्रमुख किससे बनाया गया, ये प्रश्न आपसे पूछा गया है। जैसे महाराजा सवाई मान सिंह, महाराजा भूपाल सिंह, महारावल चंद्र सिंह या फिर महारावल लक्ष्मण सिंह। तो वहद राजस्थान का राज प्रमुख है ना, यह आपके महाराजा सवाई मानसिंह को बनाया गया था। किसको? महाराजा सवाई मानसिंह को। विकल्प नंबर एक बताने वाले सारे के सारे विद्यार्थी राइट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का, ये वापस रिपीट हो गया, हाँ ये ठीक है भाई। राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य को पद से हटाया जा सकता है, ये अच्छा क्वेश्चन बना है भाई, राजस्थान की पॉलिटिकल से संबंधित। राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है। देखो मैंने बताया था आपको एक क्लास में कि जैसे राजस्थान लोक सेवा आयोग है या फिर राज्य लोक सेवा आयोग है, जैसे अपने राजस्थान लोक सेवा आयोग की बात कर लेते हैं तो आरपीएससी का आपको पता है मुख्यालय कहाँ पर है? अजमेर के अंदर है। और मैंने ये भी बताया था कि जैसे आरपीएससी है तो उनके सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। और वो अपना त्यागपत्र ये किसको भी देते हैं? ये भी राज्यपाल को देते हैं, ये बात बताई थी। लेकिन मैंने ऐसा भी बताया था कि आपको एग्जाम में ऐसा पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित में से किसको राज्यपाल नियुक्त तो कर सकता है लेकिन उसको बर्खास्त यानी हटा नहीं सकता, तो वो होता है आपके राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य और जो अध्यक्ष है ना, उनको राष्ट्रपति नियुक्त तो कर सकता है लेकिन उनको हटा नहीं सकता। तो फिर आप लोग सर जी इनको कौन हटाता है? अरे इनको राष्ट्रपति हटाता है। और क्वेश्चन में क्या पूछा है कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को कौन हटाता है? तो इनको राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है। तो यहाँ पे विकल्प नंबर आपका दो राइट हो जाएगा। और राष्ट्रपति भी मतलब है ना, वो सीधा नहीं हटाएंगे, वो सर्वोच्च न्यायालय के जांच के बाद ही हटाएंगे, जो जांच आएगी उसके बाद ही हटा सकते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न है कि उनतीस शब्द में कौन सा, उनतीस शब्द में कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त उपसर्ग है? तो उनतीस, देखो आपको पता है, ये मान लो शब्द आपका क्या है, सर्च शब्द है, इसके जो पहले लगते हैं वो तो आपके क्या होते हैं उपसर्ग, और बाद में लगते हैं वो प्रत्यय होते हैं। और एक बेस्ट ट्रिक तो हर वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि बस तीन बार आप मन के अंदर उस शब्द को बोल लो, ठीक है, तीन बार मन ही मन में बोल लो, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि इसमें उपसर्ग कौन सा है और प्रत्यय कौन सा है। ये ट्रिक आपकी काम आएगी। अब उनतीस शब्द है, उनतीस में, उनतीस में आपका कौन सा हो जाएगा?
उनसे उनते में आपका उत उपसर्ग हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? उत उपसर्ग। और इसमें तय है ना, ये आपका छोटा है, तय बड़ा नहीं है, तय आपका छोटा है, तो इसमें आपका विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? पूर्वी घाट में सर्वोच्च चोटी कौन सी है? पूर्वी घाट यानी ये इंडिया जीके का क्वेश्चन है कि पूर्वी घाट में सर्वोच्च शिखर कौन सा है? अन्नामुड़ी है, दोदा बेटा है, महेंद्रगिरी है या फिर गुरु शिखर है। अरे गुरु शिखर तो अरावली की सबसे ऊंची चोटी है और ये अपने राजस्थान के अंदर है, लेकिन बात यहाँ पे पूर्वी घाट की हो रही है। तो पूर्वी घाट में सबसे ऊंचा शिखर है ना, ये आपका हो जाएगा महेंद्रगिरी। कौन सा हो जाएगा? महेंद्रगिरी हो जाएगा। विकल्प नंबर तीन बताने वाले सारे के सारे राइट हो जाएंगे। चलिए अगला और इंपॉर्टेंट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम का संबंध किस गतिविधि से रहा था? ये अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे आपको पता है, अच्छा किस गतिविधि से नहीं था, मैं हर क्लास में बोलता हूँ प्रत्येक क्वेश्चन को दो बार पढ़ा करो, क्योंकि नहीं है और है, है ना, इसमें कंफ्यूज मत होना, इसलिए क्लास और पेपर में प्रत्येक क्वेश्चन को दो बार पढ़ना। तो राजस्थान में सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम का जो संबंध है ना, वो देखो मिट्टी व नमी का संरक्षण से तो है, और वृक्षारोपण से भी है, और जल संसाधनों के विकास से भी है, किंतु परंतु बट गरीबी निवारण से कोई संबंध नहीं है। तो विकल्प नंबर डी है ना, ये आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन है कि घुड़सवार शब्द में समास कौन सा है? ये भी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि घुड़सवार शब्द में समास है, कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष या फिर अव्ययभाव। तो घुड़सवार में आपका द्वंद्व हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? द्वंद्व हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन, सॉरी मैंने गलती से आपको द्वंद्व बता दिया। घुड़सवार शब्द है ना, इसमें आपका है ना, जैसे ऑप्शन ऊपर नीचे हो गए, इसमें आपका तत्पुरुष समास है भी, इसमें कौन सा समास है आपका? तत्पुरुष समास है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और द्वंद्व है ना, इसमें आपको पता है दोनों पद प्रधान होते हैं, दोनों पदों की, ये प्रश्न भी आया था सीईटी के एग्जाम में कि दोनों पदों की प्रधानता कौन से समास में होती है? दोनों पद प्रधान है ना द्वंद्व में होते हैं, जैसे दिन रात, माता पिता, दाल रोटी, ये सब द्वंद्व के उदाहरण है। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना किस वर्ष शुरू की गई? ये जो प्रमुख योजना है ना, इनको एकदम अच्छे से याद कर लेना। तो स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना है ना, ये कब शुरू की गई? तो ये आपकी हुई थी जैसे उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे, दो हज़ार, दो हज़ार चार, तो ये हुई थी आपकी लगभग उन्नीस सौ सत्तानवे के समथिंग। अब देखो एक एग्जाम में ये भी ट्रेंड बढ़ गया है कि जैसे ईयर के साथ साथ आपको मंथ और जैसे उन्नीस सौ सत्तानवे है ना, ये सब ऑप्शन में देखने को मिलेगा, तो आपको साथ में मंथ भी याद करना है। मंथ कौन सा था? दिसंबर। और ईयर कौन सी थी? उन्नीस सौ सत्तानवे। अब आपको ना ये जो, जो आपको ना सत्तानवे है ना, ये तो चार ऑप्शन में मिलेगा और दिसंबर है ये दो ऑप्शन में मिलेगा, इसलिए आपको डेट भी साथ में याद करनी है। डेट आपकी एक दिसंबर थी, यानी टोटल अगर अपन देखें तो एक दिसंबर, एक दिसंबर और उन्नीस सौ सत्तानवे को ये योजना शुरू की गई थी। कौन सी? जयंती शहरी रोजगार योजना। चलो अगला प्रश्न प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला है कि निम्नलिखित में से कामदेव का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? ये अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो कामदेव का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? कंदर्प तो है, बिल्कुल है भाई, मनोज ये भी बिल्कुल है, कुसुमेसु, ये भी बिल्कुल है। मयूख कोई आपका कामदेव का पर्यायवाची नहीं है, ये सर जी कोई कामदेव का पर्यायवाची नहीं है, यानी विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। कौन सा राइट हो जाएगा? विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, वंदे मातरम गीत की संस्कृत में रचना किसने की थी? ये अच्छा क्वेश्चन बना है अभी, ये आपकी इंपॉर्टेंट अच्छा क्वेश्चन है, इस पे आपसे ट्रिपल स्टार लगा लो। क्या कर लो, ट्रिपल स्टार लगा लो। वंदे मातरम गीत की संस्कृत में रचना किसके द्वारा की गई? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा, प्रेमचंद के द्वारा या फिर वीरेंद्रनाथ तिवारी के द्वारा। तो इसमें आपका विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा, यानी बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा वंदे मातरम गीत की संस्कृत में रचना की गई थी। तो आप विकल्प नंबर दो को राइट कर देना। अगला क्वेश्चन, उसके बाद प्यारे बच्चों अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दी गई श्रृंखला में अगला दी गई श्रृंखला में गलत क्रम में दी गई, अच्छा रीजनिंग का प्रश्न एकदम अच्छे से देखो भाई, संख्या की दिए गए क्रम में गलत संख्या का पता करो। अच्छा गलत संख्या का पता करना है। देखो भाई अगला क्या कर रहा है, नौ से तेरह ले, नौ से बारह कर रहा है, नौ से बारह किया तो सर जी इसने तीन प्लस कर दिए, फिर बारह से सत्रह किया तो आपने इसने पाँच प्लस कर दिए, अब सत्रह से बीस किया तो तीन प्लस कर दिए, फिर बीस से पच्चीस किया तो पाँच प्लस कर दिए, फिर पच्चीस से अट्ठाईस किया तीन प्लस कर दिया, फिर अट्ठाईस से चौंतीस किया छः प्लस कर दिया, और फिर छः यहाँ से चौंतीस से छत्तीस हुआ तो यहाँ पे दो ही प्लस हुए, और फिर चौंतीस से छत्तीस से चौंतीस से छत्तीस के दो ही प्लस हुए, और फिर छत्तीस से इकतालीस पाँच प्लस हुए, यानी एक आपकी गलत संख्या आ रही है, क्योंकि आपकी क्रम क्या चल रहा है, क्रम ये चल रहा है जैसे यहाँ पे तीन प्लस हो गई, यहाँ पे पाँच प्लस हो गई, यहाँ पे तीन प्लस, यहाँ पे पाँच प्लस, ऐसे क्रम चल रहा है। तो यहाँ पे चौंतीस संख्या नहीं, ये गलत हो गई भी, क्योंकि चौंतीस की जगह यहाँ पे आपका क्या आता, अरे चौंतीस की जगह यहाँ पे आपका क्या आता भाई, चौंतीस की जगह यहाँ पे इकतीस आता भाई। अगर यहाँ पे चौंतीस की जगह इकतीस संख्या होती ना, इकतीस संख्या, तो ये क्रम आपका सही चलता। कैसे चलता सर जी, जैसे नौ से बारह किया तो हमारा तीन प्लस हो जाता, फिर यहाँ पे सत्रह आता तो पाँच प्लस हो जाता, फिर सत्रह से बीस आता, सत्रह से फिर अपन क्या आता, सत्रह से क्या आता, फिर एक सेकंड, सत्रह से फिर बीस, बीस आता तो तीन प्लस होता, बीस से पच्चीस आता तो पाँच प्लस होता, और पच्चीस से अट्ठाईस आता तो फिर तीन प्लस होता, फिर अट्ठाईस से इकतीस आता तो फिर आप मान लो यहाँ पे कितने प्लस होते, अट्ठाईस से इकतीस आते, इकतीस नहीं अट्ठाईस, यहाँ पे इकतीस नहीं आती, अट्ठाईस इकतीस नहीं, यहाँ पे तैंतीस आती संख्या, हाँ तैंतीस क्या थी, तैंतीस, तैंतीस आती यहाँ पे, तो फिर अट्ठाईस से तैंतीस में जाते तो पाँच प्लस होते, फिर तैंतीस से छत्तीस में जाते तो यहाँ पे कितने प्लस होते, तीन प्लस होते, फिर छत्तीस से इकतालीस में पाँच प्लस होते, मतलब ऐसे संख्या चलती थी। लेकिन यहाँ पे चौंतीस आ गई, ये गलत है भाई, चौंतीस की जगह आपकी संख्या कौन सी आती, तैंतीस आती ना तो सही हो जाता, और चौंतीस आ गई तो वो समीकरण पूरी की पूरी खराब हो गई, तो यहाँ पे विकल्प नंबर एक राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, पढ़े भारत बढ़े भारत योजना भारत सरकार द्वारा कब शुरू की गई? पढ़े भारत बढ़े भारत योजना भारत सरकार के द्वारा कब शुरू की गई? ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ये कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है। चलो अगला प्रश्न प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, उल्टे गंगा बहाना मुहावरे का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या है? ये अच्छा क्वेश्चन है अभी, उल्टे गंगा बहाना मुहावरे का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ पूछा आपसे। बाधा दूर होना, प्रतिकूल कार्य करना, अनुकूल कार्य करना, विचलित होना या फिर अनुचित प्रश्न। ये तो ये जो एक एग्जाम है ना, आपको ई ऑप्शन मिलेगा ना, ये आपको नहीं भरना है भाई, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग में ये ऑप्शन भरने की ज़रूरी भी नहीं है। ये कब होती है ज़रूरी, तब आपको आंसर नहीं आता है और नेगेटिव होती है, आप गलत नहीं कर सकते हो, तब आप इसको भर के आना ज़रूरी होता है। और यहाँ पे आपको पता है, अगर मान लो आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, ठीक है, तो अगर नेगेटिव मार्किंग होती तो वहाँ पे आप ए, आपको पता है वहाँ पर आप क्या करोगे, वहाँ पे आप क्वेश्चन छोड़ के आओगे ना, तो आप छोड़ नहीं सकते हो। अगर आपको जो क्वेश्चन नहीं आता उसके लिए आपको ई भरना पड़ेगा। अब यहाँ पे मान लो आपको कोई और पर्सन नहीं आ रहा है तो उसमें फिर आप तुक्का लगा देना, छोड़ने की मतलब ई भरने की क्या आवश्यकता है, तो नहीं आ रहा है उसमें आप क्या करना, आप छोड़ने की आवश्यकता नहीं है, उसमें तुक्के लगा देना। तो उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा प्रतिकूल कार्य करना। अगला प्रश्न, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया, स्वतंत्र शब्द का सर्वाधिक उपयुक्त विलोम क्या है? स्वतंत्र का विलोम पूछा आपसे, तो स्वतंत्र का विलोम आपका क्या हो जाएगा बताओ भी, ये क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना है। उसके बाद देखो मावठ वर्षा है, मावठ वर्षा है, ग्रीष्मकालीन वर्षा है, शीतकालीन वर्षा है, शरद ऋतु वर्षा है या फिर मानसून पूर्व वर्षा है। तो मावठ आप सभी को पता है क्या है, अरे मावठ आपकी शीतकालीन वर्षा है, क्या है, एक शीतकालीन वर्षा है। विकल्प नंबर दो राइट हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे भाई? स्वतंत्र भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त आपसे पूछे गए हैं। टी एन सेशन थे, सुकुमार सेन थे, के वी के सुंदरम थे या फिर ए सी ए एस पी सेन थे। तो स्वतंत्र भारत के आपके प्रथम चुनाव आयुक्त हो जाएंगे सुकुमार सेन। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें आप विकल्प नंबर दो को राइट कर देना। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है, अगला क्वेश्चन है कि समुद्री भोजन घेंघा रोग की रोकथाम के लिए प्रस्तावित भोजन है, क्योंकि इसमें मुख्यतः क्या उपस्थित होता है? अरे आपको पता है घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है। किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से होता है। और आपको पता है समुद्री भोजन में आयोडीन की मात्रा फुल होती है, तो ये आपको पता है यहाँ पे राइट हो जाएगा विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न है सर्कुलर शब्द, जैसे आपका इंग्लिश शब्द है इसका हिंदी रूपांतरण क्या होगा? तो सर्कुलर का आपको पता है क्या होता है, सर्कुलर का आपका परिपत्र होता है। क्या होता है? परिपत्र। अगला क्वेश्चन, उसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया कि इनमें से आउटपुट, इनपुट में से आउटपुट में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? ये अच्छा क्वेश्चन है भैया आपके लिए। इनमें से सॉरी इनपुट से आउटपुट में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? तो इनपुट से आउटपुट में परिवर्तन किसके द्वारा होता है, ये बात पूछी गई है। तो इसमें आपका विकल्प नंबर कौन सा राइट होगा? इसमें आपका विकल्प नंबर हो जाएगा कौन सा राइट हो जाएगा बताओ भाई? हाँ, इसमें आपका हो जाएगा सी, सीपीयू से होता है। उसके बाद अगला प्रश्न आपका है कि कैलाश सांखला संबंधित है, तो कैलाश सांखला आपको पता है बाघ संरक्षण से संबंधित है, इनको क्या कहा जाता है? टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है कि अन्वेषण शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? अन्वेषण में देखो स्वर संधि है बच्चों, कौन सी संधि है? स्वर संधि। और इसका सही, इसमें संधि कौन सी है? स्वर संधि है। और इसका सही संधि विच्छेद है ना वो ऐसे होता है, अनुधन, अनुधन एसन। ठीक है। अगला प्रश्न, उसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया है? अगला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराव की सहायता के लिए सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी? तो कोटा के लिए है ना, करौली ने सैनिक सहायता भेजी थी। विकल्प नंबर चार राइट हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि जैसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भीमजी चरण को किस रावत या फिर सामंत ने शरण दी थी? तो भीमजी चरण को आपको पता है किसने दी थी? जोतसिंह ने शरण दी थी। किसने? जोतसिंह ने। अगला प्रश्न बच्चों आपसे क्या पूछा जा रहा है, थोड़ा सा मैं आपको लास्ट में इंपॉर्टेंट जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ कि निम्न में से कौन सा संस्कार जन्म से संबंधित है। तो देखो बिंदोली है ना, ये विवाह से है, मोसर मृत्यु से है, सामेला आपका विवाह से, और जड़ूला है ना, ये आपका हो जाएगा किससे? ये सर जी आपका हो जाएगा, मतलब किससे हो जाएगा? ये आपके जन्म से हो जाएगा। अगला प्रश्न, उसके बाद बच्चों अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि राजस्थान में बार बार अकाल एवं सूखे का क्या करना है? तो राजस्थान में बार बार अकाल सूखा क्यों होता है? अरे अनियमित वर्षा के कारण। राजस्थान में नियमित रूप से वर्षा तो होती नहीं है, दस दिन से होती है, पंद्रह दिन से होती है, इसके कारण क्या होता है? सूखा हो जाता है, अकाल पड़ जाता है, यही मुख्य कारण है। अगला क्वेश्चन, उसके बाद बच्चों आपका अगला प्रश्न क्या है, काली मिट्टी के बर्तनों के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो काली मिट्टी के बर्तनों के लिए आपका हो जाएगा कौन सा? ये आपका हो जाएगा सर जी चित्तौड़गढ़। अगला प्रश्न मेरे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया, निम्नलिखित वृक्षों में से कौन सा वृक्ष राजस्थान में गोंद के लिए अच्छा स्रोत है? गोंद के लिए अच्छा स्रोत हो जाएगा सालर। कौन सा हो जाएगा? सालर हो जाएगा। विकल्प नंबर आपका तीन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अब कितने बाकी और रह गई? बस थोड़े से क्वेश्चन बाकी और है। चलो उसके बाद ये हो गया, ये भी हो गया। ये देखो राजस्थान में के जिलों में से कितने जिले मरुस्थलीय हैं? राजस्थान के बारह जिले आपके मरुस्थलीय है और आपका जो सिरोही जिला है ना, सिरोही, ये आपका मरुस्थल के अंदर नहीं आता है। अगर आपको पूछ ले कि राजस्थान में अरावली के पश्चिम में कितने जिले, अरावली के पश्चिम में है ना, पश्चिम में है ना, इस साइड तो तेरह जिले, लेकिन सिरोही है ना वो कोई मरुस्थल में नहीं आता है, तो मरुस्थलीय जिले बारह ही है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, माही कंचन माही धवल किसकी फसल है? बाजरा, ज्वार, मक्का, चना। तो ये आपकी किसकी है? ये आपकी मक्की की फसल है भाई। किसकी फसल है? माही कंचन और माही धवल, ये मक्के की है। अगला प्रश्न प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न है कि युधिष्ठिर शब्द में कौन सा समास है? युधिष्ठिर शब्द में पूछा है क्रमधारय, बहुव्रीहि, अव्ययभाव या फिर द्विगु। तो युधिष्ठिर शब्द में बहुव्रीहि समास हो जाएगा और एग्जाम में कन्फर्म समास के प्रश्न आएंगे भाई। अगला प्रश्न प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न क्या पूछा गया, ग्राम सभा की एक वर्ष में कितनी न्यूनतम बैठकें होनी चाहिए? तो ग्राम सभा की कम से कम है ना एक वर्ष में दो वर्ष दो बैठकें तो होनी चाहिए। कितनी? दो बैठकें। अगला प्रश्न, आज का अगला और आज का लास्ट प्रश्न पॉलिटिकल से है कि राज्यपाल द्वारा राज्य की विधान परिषद में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? तो इसमें आपके है ना सदस्य संख्या की कुल सदस्य सदस्यों की कुल संख्या का एक बटा छह किया जाता है। कितना सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? सदस्यों की कुल संख्या का एक बटा छह किया जाता है। तो ये तो आज के इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चन थे। ईमानदारी से कमेंट करके बताना कि क्लास आपको कैसी लगी। सारे के सारे विद्यार्थी कमेंट करके आप मुझे ये बताना कि आपको क्लास कैसी लगी। और क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं।
और जो भी न्यू स्टूडेंट है वो सारे सारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और देखो विद्यार्थियों, इंपॉर्टेंट दिनों में मैंने आपको रिपीट करवाया है सब, क्या करवाया, रिपीट रिवीजन मरवाया है ताकि आपके सब कुछ याद हो जाए। तो एकदम अच्छी क्लास बनी है, तो क्लास बताना कमेंट करके कैसी लगी। और जितने विद्यार्थी है वो सारे सारे चैनल को सब्सक्राइब आप अत्यावश्यक रूप से कर देना। और अब आप कमेंट करके ये बताना कि क्लास में मज़ा आया ना। मैंने बोला था ना कि अगर आप लगभग तीस चालीस मिनट की क्लास होगी एकदम अच्छे से देखोगे ना तो आपको अंत में कन्फर्म मजा आएगा। तो क्लास में मजा आया वो कमेंट बात करनी है आपको। और आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं। बने रहिए चैनल के साथ, like and subscribe, study alert. धन्यवाद, थैंक यू.